जो जो केट्स अतियोगिता में भाग ले रहा है और वह दिन रात कड़ी मेहनत करता है और उसका इस बार एक ही लक्ष है तुम्हें हराना मुझे वह नन्ना खरगोश मुझे हराएगा असंभव सारे जिन्दगी अभ्यास करे फिर भी मेरे चितना अच्छा अनृति नहीं कर पाएगा इस बार भी देख लेना मैं ही जीतूँगा खरगोश मेरे दोस्त यहलो मैं मंदिर से प्रसाद लाया हूँ इसे खालो आज प्रतियोगिता तुम ही जीतोगे मुझे तुम्हारी मेहनत पर बहुत भरोसा है दोस्त चलो प्रतियोगिता जीतने चले जैसे तुम्हे मुझे पर भरोसा है वैसे ही मुझे तुम्हारे प्रसाद पर भरोसा है दोस्त आज की प्रतियोगिता मैं ही जीतूँगा मैंने कड़ी मेहनत की है और मैं दिखा देना चाहता हूँ कि कड़ी मेहनत करने से हर असंभव जी संभव हो सकती है हाँ दोस्त इस मोर का घामर्ण हमें तोड़ नहीं होगा चलो चलते हैं दोनों दोस्त प्रतियोगिता के मैदान तक पहुँचे प्रतियोगिता के समय सभी जानवर बहुत उच्छुक थे कोई मोर को प्रोचाहिद कर रहा था और उसी के लिए आवाजे लगा रहा था तो कोई खरगोश के लिए ऐसा कर रहा था सबसे पहले मोर को नाचने का मौका दिया गया हमेशा की तरहां मोर बहुत अच्छा नाचा मोर के बाद अन्य प्रत्योगियों को एक एक करके मज़ पराकर अपना नृत्य दिखाना था सभी का नृत्य अच्छा था मगर उन सब के मुकाबले मोर का नृत्य बहुत अच्छा था सबसे अंट में खरगोश को मौका मिला खरगोश ने जी तोड महनत की थी उसने इतना सुन्दर नित्य किया कि राजा शेर उठकर खड़े हो गए और तालियां बजाने लगे वाह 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 इतना सुन्दर नित्य तो मैंने पहले कभी नहीं देखा आज का विजेता और कोई नहीं हमारा घरगोश है और सभी लोग तालियां भजाने लगे मोर चुप चाप शर्मिंदा होकर वहां से पुन्य कोटी पुन्य कोटी नाम की एक गाए थी जो एक पुजारी के पास रहा करती थी जो उसका खूब खयाल भी रखता था गाए भी पुजारी का बहुत खयाल लखा करती थी पुजारी के परिवार में पुजारी और उसके बेटे के सिवाए और कोई भी नहीं था पुजारी का बेटा पढ़ाई में बहुत कमजोर था पढ़ने लिखने में ध्यान दो बेटा मैं एक पुजारी हूँ, व्यापारी नहीं, तुम्हें पढ़ लिखकर खुद ही अपनी जिन्दगी बनानी होगी, कुछ पढ़ाई में ध्यान दो, हर साल तुम फेल हो जाते हो, जी पिताजी, अब आओ, दूद पीलो, जी पिताजी, पुजारी का बेटा खूब दिल लगा कर पढ़ाई करता था, क्योंकि वो हर बार की तरहां इस पार फेल होना नहीं चाहता था, जब तक रात में वो जाकता, गाए भी जाकती, और जब वह सोता, गाए भी सो जाती, इस तरहां काफी समय पीता गया, गाए ने एक मा की तरहां हमेशा उसका ध्यान रखा, और बहुत जल्द इम्तिहान आने पर वह अच्छे नमबर लेकर पास हो गया, पिता जी ये देखिए, आज मैं पूरे स्कूल में सबसे जादा अंग पाकर पास हो चुका हूँ, बुजारी बहुत खुश हुआ, वाह बेटा, तुने जो कहा, व तो मैं बहुत खुश हूँ, चल मेरे साथ मंदिर, भगवान का अशिरवाद ले लें, जी पिता जी, पर उससे पहले मैं पुन्यकोटी का अशिरवाद लेना चाहता हूँ, जिसने एक मा की कमी कभी मुझे महसूस नहीं होने दी, ये भी हमारे घर का सद्द से है पिता जी, बिल्कुल ठीक बेटा, आज तुम्हारी बाते सुनकर मुझे बहुत खुशी हो रही है, चलो चलो पुन्यकोटी को भी भधाई दें, हाँ पिता जी, पुन्यकोटी ने भी मुझ पर बहुत महनत की है, उसने अपनी रातों की नीन मुझ पर नचावर कर दी, अपना दूद पिलाकर मेरी नस नस में अच्छे संसकार भर दिये, पिताजी मैं इसका अशिरवात लेना चाहता हूँ, क्यों नहीं बेटा, जरूर, और इस तरह पुन्यकोटी का अशिरवात लेकर, पुजारी और उसके बेटे ने उसका धान्यवाद किया, बत्तक और मुर्गी, एक ता किनारे आती थी, एक दिन बहुत तेज बारिश हुई, दोनों दोस्तों को एक दूसरे की याद आने लगी, अब तो कितने दिन हो गए, बरसात बंधी नहीं हो रही, मुर्गी को यहां आए कितने दिन भीच चुके है, मैं इस बरसात से तंग आ चुकी हूँ, ताला पूरा पानी से भर चुका है, और मुझे मुर्गी की बहुत याद आ रही है, मुर्गी को भी अपनी दोस्त बत्तक की खूब याद सताने लगी, कितने दिन बीच गए, बेचारी बत्तक, कब तक पानी में परिशान रहेगी, इतनी बारिश है, इतना पानी है, बत्तक के पास तो तालाब के सिवा कोई और खर भी नहीं है, उसका घर तो तालाब ही है, कुछ दिनों के बार जब बारिश शुकी, तब मुर्गी अपनी दोस्त बत्तक को मिलने के लिए बेचैन हो गई, आज तो मैं अपनी दोस्त के पास जरूर जाओंगी, आज तो मेरी दोस्त मुझसे मि रास्ते पर चल पड़ी, पर रास्ते में उसे हाथ ही मिला, अरे तुम कहां जा रही हो, देखती नहीं हो, पूरी जमीन कितनी जादा गिली है, चार दिन की बारिश में जंगल का पुरा हाल हो चुका है, हर तरफ पेड़ गिरे हुए है, तुम्हें चोट लग सकती है, तु तुम्हें कहीं नहीं जाना जाहिए मुर्गी, नहीं हाथी, मुझे जाने दो, चार दिन की बरसात में मैं अपनी दोस्त बत्तक का हाल भी नहीं पूछ पाई, मेरे पास तो अपना घर है, मगर मेरी दोस्त बत्तक तालाब में रहती है, मैं जानना चाहती हूँ, वो ठीक त पीट पर बैट जाओ, मैं तुम्हें बत्तक के पास ले चलता हूँ। हाथी ने मुर्गी की सहायता की और उसे उसकी दोस्त बत्तक से मिलाया। दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश हुई। मैं मान गया, तुम दोनों जैसा दोस्त पूरे जंगल भी नहीं है। मंदिर के सामने बहुत से गरीब लोग रहा करते थे, जो महनत मजदूरी करके अपना कुजारा करते। उनहीं में एक लड़का था संतू, जो हामेशा कुछ फूर और पत्ते लेकर भगवान को चढ़ाने के लिए गुलदस्ता बनाया करता। कभी गेंदे का, कभी गुलाब का, तो कभी तूलसी के पत्तों का। सभी भग उसके गुलदस्ते बढ़े चाव से खरीते और मंदिर में चढ़ा थे। एक दिन जब संतू फूल बेच रहा था, फूल ले लो फूल, सुन्दर सुन्दर फूल, प्रभू के चर्णों के लिए फूल ले लो। तभी वहाँ से एक सेट कुजरा। अरे वह, कितना सुन्दर गुलदस्ता है। ये सब मुझे दे दो बेटा। सेट ने सभी गुलदस्ते ले लिए और मंदिर में चढ़ा दिये। पुजारी ने सभी गुलदस्ते मंदिर में मूर्ती के आसपास लगा दिये। सभी लोग देखकर हैरान थे कि मंदिर कितना खूपसूरत लग रहा है। सेठ ने संतु से जाते हुए कहा। मैं तुम्हें रोज इतने ही पैसे दिया करूँगा। क्या तुम इन पैसों में रोज मंदिर के भीतर जाकर मंदिर की सजावट करोगे। जी हाँ जरूर करूँगा। अब हर रोज संतु मंदिर को सेठ जी के आने से पहले वहाँ अच्छे से सजा देता। सेठ उसे खूब पैसे देता। एक दिन सेठ ने संतु को कुछ जादा पैसे दिये। सेठ जी आज जादा पैसे क्यों। आज मेरी बेटी की शादी है। मैं बहुत खुश हूँ। बस इसी लिए तुम रख लो। और हाँ शादी में जरूर आना। संतु बड़ा सा गुलदस्ता लेकर शादी में पहुँचा। उसने देखा सेठ तो बहुत परिशान है। क्या हुआ सेठ जी। अरे बेटा आज जो कारीगर सजावट के लिए मैंने बुलाए थे वो अभी तक नहीं पहुँचे। और जानते हो बरात आती ही होगी। संतु ने जट से पूरा घर सजा दिया। इतनी सुन्दर सजावट की कि आने वाले बराती सभी देखते रह गए। सभी संतु की तारीफ किये बिना नहीं रह रहे थे। अब एक-एक करके सभी बड़े पैसे वाले लोग संतु को चानते थे। सभी ने एक-एक करके संतु को हर बार मौका दिया। और उसे अच्छा काम मिला। शादी में आये बहुत से लोगों ने संतु की तारीफ की और उसे खूब काम दिया। देखते ही देखते संतु अपनी महनत से करोड़ पती बन चुका था। और अब गरीबी उसे च्छू भी नहीं पा रही थी। सोने की माया मचली। दीपू एक बहुत अच्छा बच्चा था। उसे उसकी मा रोज मचलीओं को खाना डालने के लिए दिया करती थी। दीपू चलो बेटा जाकर ये खाना मचलीओं को डालाओ। जी माँ। दीपू रोज खाना लेकर नदी कीनारे जाता। झालने की माचलीओं को बड़े मजे से खाना खिला था। मचलीओं भी दीपू के आते ही खुश हो जाती। देखो देखो दीपू आ गया। होँ हो, चलो चलो, खाना खाते हैं। सभी मचलीओं दीपू की पहुत अच्छी दोस बन चुकी थी। एक दिन जब दीपू मचलियों को खाना खिला रहा था, उसने एक मचुवारे को वहाँ आते हुए देखा अज इन सारी मचलियों को पकड़ लूँगा, किसी को नहीं छोड़ूँगा मचुवारे ने मचलियों पर जाल बिचा दिया, और उस जाल में बहुत सी मचलिया फस गई वाह, बहुत सारी मचलिया फसी है, आज तो दावत होगी ने छोड़ दो, इन्हें मत मारो, ये सब मचलियां बहुत अच्छी है, ये मेरी दोस्त है पीछे हटो, अब ये मेरी है, मैंने इन्हें पकड़ा है, ये मेरी मेहनत का नतीजा है मैं तुम्हें जोड़ चाहिए वो दूँगा, बस तुम इन्हें जल्दी से छोड़ दो, नहीं तो नहीं तो वे मर जाएंगी दीपू रोने लगा, तब ही एक सोने की मचली ने दीपू को आवाज दी दीपू, दीपू, सुनो, रोना बन करो, और जल्दी से आकर ये मचली मेरे हाट से ले जाओ क्यों, तुम बोल सकती हो हाँ तुम उन्हें बचाना चाहते हो ना हाँ मैं उन्हें बचाना चाहता हूँ वो मेरी दोस्त है तो ये लो ये मचली जाकर उस मचवारे को दे दो फिर देखो क्या होता है दीपु ने सोने की माया मचली से वह मचली लेकर मचवारे से कहा ये लो इसे भी ले जाओ अरे वा काला सांप, बचाओ, बचाओ, यह मुझे काट लेगा, बचाओ, बचाओ मचुवारा डर के मारे सभी मचलियों को वहाँ छोड़ कर भाग गया और दीपु ने तुरंट सभी मचलियों को एके करके तुरंट पानी में डाल दिया सुनेहरी मचली तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारे कारण मैं अपनी दोस्तों की मदद कर पाया तुम बहुत अच्छे हो दीपू मगर तुम बोल कैसे सकती हो मैं माया मचली हूँ हर नदी में एक सोने की माया मचली होती है लेकिन वो सिर्फ उनी के सामने आती है जो दिल के बहुत अच्छे होते है जैसे कि तुम दीपू क्या तुम मेरी भी दोस्त बनोगी हाँ हाँ क्यों नहीं आज से हम दोनों दोस्त है और इस तरह माया मचली ने अपनी सहेलियों और अपने दोस्त दीपू की मदद की पापड़ वाली का व्यापार सुधा एक बहुत ही मेहनती औरत थी वह दिन रात पापड़ बनाती और घर घर जाकर पेचती सभी उसके पापड़ खाकर बहुत खुश होते बिमला बहन पापड़ लेलू अरे सुधा आओ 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 अंदर आओ नहीं नहीं आज दूसरे गाओं भी जाना है थोड़ी जल्दी में हूँ अच्छा ठीक है एक बात कहूं सुधा हाँ हाँ कहो बहन तुम एक दुकान खोल लो ये यू बाहर बार बार निकलना बहुत परिशान करने वाला है नहीं बहन मेरे पास इतने पैसे कहां कि दुकान खोल सकूं मुझे तो बच्चों की स्कूल की फीज तक भरना मुश्किल हो जाता है अच्छा अब मैं चलती हूँ सुधार दूसरे गाउं में अपने पापड बेचने गई वहां सभी ने बहुत खुश होकर उसके सभी पापड खरीद लिये पापड बेचकर जब वह वापस आ रही थी तो रास्ते में उसे एक महिला मिली मेरे पास पापड खरीदने के पैसे नहीं है क्या तुम मुझे इसकी विधी बता सकती हो मेरा बेटा इसे खाना चाता है आज नहीं तो कल जब पैसे होंगे तब बना कर खिला दूँगी ये लो मेरी तरफ से तुम्हारे बेटे के लिए मगर विधी मैं एक शर्त पर बताऊंगी क्या अगर तुम भी इस तरहां रोज मेरे बने पापड बेचोगी मैं रोज तुम्हें कुछ पैसे और पापड दूँगी सच? हाँ हाँ ये ठीक रहेगा मैं बहुत करीब हूँ बहुत दिनों से काम की तलाश में भी हूँ आपका बहुत बहुत दन्यवाद बेहन सुधा का काम दोग गुना हो गया अब वहाँ हर गाओं में जाकर एक महिला ढूंती और उसकी मदद करती ऐसा काफी समय तक चलता रहा धीरे धीरे सुधा के पापर गाओं ही नहीं शेहरों तक पहुचने लगे अब सुधा ने अपनी खुद की फैक्टरी बना दी जहां बहुत से कारिगर काम करने लगे कैसी हो विमला बहन ठीक हूँ याद है एक समय था तुम एक दुकान खरीद नहीं पा रही थी और आज तुम्हारी काम्याबी देखकर मैं बहुत खुश हूँ ये सब तुम्हारी सच्चाई और मेहनत का नतीजा है तुम्हारा शुक्रिया बहन मैंने तो जीवन में यही सीखा है कि मेहनत करने पर हर चीज संभव हो सकती है हाँ बहन तुमने ना केवल अपना व्यापार बढ़ाया बलकि तुमने बहुत सी गरीब महिलाओं की मदद भी की है तुम महान हो